आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज मैं एक इम्पॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय। देखिए इसका तीन नाम है, सुप्रीम कोर्ट इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में सर्वोच्च न्यायालय कहते हैं या उच्चतम न्यायालय के गठन एवं कार्यों को लिखे। तो सुप्रीम कोर्ट एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है पॉलिटिकल साइंस का और 100 परसेंट आठ नंबर के लिए आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो देखिए क्या लिखा गया है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन। इसमें क्या लिखिएगा आप सभी, यह अदालत नई दिल्ली में स्थित है। यह भारत का सबसे बड़ा अदालत है। भारतीय संविधान के अनुसार अनुच्छेद 124 में इसके गठन की बात कही गई है। इस न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश माने CJI, chief justice of India, एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं और कुछ अन्य न्यायाधीश होते हैं। न्यायाधीश का मतलब जज, जिनकी संख्या समय-समय पर बढ़ाई या घटाई जाती है। इसका गठन 28 जनवरी 1950 ईस्वी को हुआ था। देखिए तो सुप्रीम कोर्ट आए, सर्वोच्च न्यायालय आए, उच्चतम न्यायालय आए, इसका जो गठन होगा, जो का, कार्य होगा, तो गठन को अलग से लिखिएगा, क्योंकि किस तरह से इसका गठन होता है वो लिखना जरूरी है। और ये लिख सकते हैं कि इनका माने जज का नियुक्ति कैसे होता है, कार्यकाल क्या है। तो नियुक्ति में लिखिएगा, इस न्यायालय के जजों की नियुक्ति, जज यहाँ पे छूटा हुआ है, इस न्यायालय के जजों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, जिनमें वे सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं उच्चतम न्यायालय के उच्च न्यायाधीश से सलाह लेते हैं। कार्यकाल की बात करें, सर्वोच्च न्यायालय के न्याय न्यायाधीशों का कार्यकाल पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है, लेकिन इससे पहले भी संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति इन्हें हटा सकते हैं। अगर इन पर महाभियोग लगाया जाता है, संसद में पास हो जाता है, तो राष्ट्रपति उन्हें हटा सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग कार्य और शक्तियां की। भारतीय संविधान के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को अनेक प्रकार के कार्य और शक्तियां दी गई हैं, जिनमें से कुछ निम्नलिखित है। हेडिंग याद रखना बहुत जरूरी है आपको। हेडिंग में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार, परामर्शी क्षेत्राधिकार, अभिलेख न्यायालय और मौलिक अधिकारों का रक्षक। फिर से एक बार सुनिए, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार, परामर्शी क्षेत्राधिकार, अभिलेख न्यायालय, मौलिक अधिकारों के रक्षक। देखिए पहला हेडिंग है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। लिखिएगा क्या, हेडिंग बना के लिखिएगा प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में।
भारतीय संविधान के द्वारा इस अदालत को कुछ प्रारंभिक क्षेत्राधिकार दिए गए हैं, जिसके द्वारा कुछ विशेष मामलों को सीधे इस अदालत में पेश किया जा सकता है। जैसे जब कोई दो राज्य के बीच झगड़ा हो, जब केंद्र सरकार और किसी राज्य सरकार के बीच झगड़ा हो, तो ये डायरेक्ट जो है सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है मामला। दूसरा, अपीलीय क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय भारत का सबसे बड़ा और अंतिम अदालत है, जो अपने निचली अदालतों जैसे उच्च न्यायालय के फैसलों के खिलाफ अपील सुन सकता है। यह अदालत संवैधानिक, दीवानी, फौजदारी सभी मामलों में अपील सुनता है। अगला है परामर्शी क्षेत्राधिकार। संविधान के अनुच्छेद 143, 143 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय में राष्ट्रपति को परामर्श या सलाह देने का अधिकार भी है, लेकिन इसे मानना राष्ट्रपति की इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। अभिलेख न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय में जो फैसले दिए जाते हैं उसे अभिलेख या रिकॉर्ड के रूप में रखा जाता है, क्योंकि ये अभिलेख कानून बन जाते हैं। मौलिक अधिकारों के रक्षक। सर्वोच्च न्यायालय भारत के सभी नागरिकों के मौलिक अधिकारों के रक्षक होते हैं। जब किसी के मौलिक अधिकारों का हनन किया जाता है, उसे छीना जाता है, तो यह अदालत अपने फैसलों के द्वारा उसी, उसकी रक्षा करता है। इसके अलावा एक हेडिंग और दे सकते हैं, अन्य शक्तियाँ। अन्य शक्तियाँ या अन्य कार्य। लिखिएगा, इन सभी शक्तियों और कार्यों के अलावा भी सर्वोच्च न्यायालय को अनेक शक्तियाँ और कार्य दिए गए हैं, जिनका उपयोग वे समय-समय पर करते हैं। तो ये क्वेश्चंस आपका कंप्लीट होता है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।